Hello everyone, this is Preeti. स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel let's compete में। आज हम डिस्कस करने वाले हैं वॉइसेस के बारे में। आज हम डिस्कस करेंगे active voice और passive voice क्या होता है बहुत सिंपल तरीके से। लेकिन उससे पहले मैं आपको ये बताना चाहती हूँ कि active को active voice क्यों कहते हैं और passive को passive voice क्यों कहते हैं। देखिए, active voice में बेसिकली क्या होता है, इसमें जो हमारा सब्जेक्ट होता है वो बहुत ही स्ट्रांगली कोई काम करता है, मतलब वो बहुत active रहता है, वो जो काम करता है वो बहुत क्लियरली दिखाई पड़ता है। ठीक, passive voice में जो हमारा सब्जेक्ट होता है वो रिसिपिएंट होता है। अब ये एक एग्जाम्पल से इसको आप समझो। सबसे पहले तो आपको ये समझ आना चाहिए कि सब्जेक्ट क्या होता है। देखो, सब्जेक्ट वो चीज़ होती है किसी सेंटेंस में जो काम करता है, और ऑब्जेक्ट होता है जिस पर काम किया जाता है। ये दो चीज़ आपको ध्यान रखनी है। और वर्ब से आप फेमिलियर हैं, वर्ब का मतलब जो चीज़ करी करी जा रही होती है, ठीक, क्रिया जिसको बोलते हैं हिंदी में। अगर मैं बात करूँ active voice के, जो हमने एग्जाम्पल लिखा है, Ram writes a book, Ram एक किताब लिखता है, तो इसमें राम हमारा सब्जेक्ट है क्योंकि ये काम कर रहा है। क्या काम कर रहा है? लिखने का, तो ये वर्ब हो गई। और किस पर काम कर रहा है? बुक पर काम कर रहा है, तो ये हमारा ऑब्जेक्ट हो गया। ये आपको पता चला। अगर हम passive voice की बात करें, जब हम passive voice बनाते हैं तो passive voice में हम बेसिकली क्या करते हैं, देखो passive voice हमने बनाया, a book is written by Ram, तो हमने क्या करा, जो हमारा ऑब्जेक्ट था active का उसको हमने बना दिया सब्जेक्ट यहाँ पर, ठीक, उसको हमने सब्जेक्ट की जगह पे लिख दिया, और जो हमारा सब्जेक्ट था हमने उसको ऑब्जेक्ट की जगह लिख दिया। आपने देखा हमने जगह चेंज कर दी, इंटरचेंज कर दिया। साथ में हमने क्या किया, जो हमारी वर्ब थी वर्ब की थर्ड फॉर्म लगा दी और राम से पहले बाय लगा दिया, मतलब जो हमारा ऑब्जेक्ट बनेगा इसमें उससे पहले हमने बाय लगा दिया है। आगे इसको आप समझोगे तब आपको बिल्कुल क्लियरली समझ आएगा। देखो active voice में बेसिकली हम कर क्या रहे हैं, Ram writes a book, passive voice में book is written by Ram. तो देखो राम जो हमारा था सब्जेक्ट था active voice में और बुक हमारी ऑब्जेक्ट थी, तो हुआ क्या है, सब्जेक्ट हमारा चला गया ऑब्जेक्ट की जगह और ऑब्जेक्ट हमारा आ गया सब्जेक्ट की जगह passive voice में, जगह इंटरचेंज हो गई। ये आपने देखा। राइट्स जो क्रिया की क्रिया जो हमारी है वर्ब है, वर्ब की थर्ड फॉर्म हमने लगा दी, साथ में हमने हेल्पिंग वर्ब लगा दी है। और जो हमारा आ, मतलब सब्जेक्ट है passive voice में, जो कि हमने ऑब्जेक्ट की जगह लिखा है, उससे पहले आपने बाय लगा दिया है। ये होता है फ्लो चार्ट के माध्यम से, बिल्कुल सिंपल तरीके से मैंने आपको बताया। बाकी आगे आप जब रूल्स पढ़ेंगे तो आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। देखो रूल क्या है, रूल पहला रूल ये है कि जो active voice का सब्जेक्ट होता है वो ऑब्जेक्ट में चेंज होता है passive voice में, और जो ऑब्जेक्ट होता है active voice का वो passive voice में सब्जेक्ट में बदल जाता है, पहली चीज़। दूसरा है use of use of by in passive voice just before the object. Object से पहले आपको passive voice में बाय का यूज़ करना है। Helping verbs are use according to the tenses, tense के अकॉर्डिंग आप हेल्पिंग वर्ब यूज़ करोगे। आगे देखते हैं। देखो ये बेसिकली ये टेबल आपके दिमाग में रहनी चाहिए, तब आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएंगे। इसमें सारे रूल्स आपके दिए हुए हैं किस तरीके से हम passive voice बनाते हैं।
अगर हम सिंपल प्रेजेंट की बात करें तो सिंपल प्रेजेंट आप कैसे लिखते हो? अगर आपको सब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट और वर्ब दिया गया हो तो कोई भी सिंपल प्रेजेंट ऐसे ही लिखा जाता है। पहले हम सब्जेक्ट लिखते हैं, फिर हम वर्ब लिखते हैं, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लिखते हैं, फिर ऑब्जेक्ट। ये we one का मतलब वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। सिंपल पास्ट में सब्जेक्ट लिखते हैं, फिर वर्ब की सेकंड फॉर्म लिखते हैं, फिर ऑब्जेक्ट लिखते हैं। सिंपल फ्यूचर में पहले सब्जेक्ट लिखते हैं, फिर विल या शेल लगाते हैं, फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है, फिर ऑब्जेक्ट लिखते हैं। ठीक, अब हम बात करते हैं passive voice की। चलिए, passive voice में जैसे मैंने आपको बताया बेसिकली क्या होगा, passive voice में ऑब्जेक्ट है वो पहले आ जाएगा। मैंने आपको बताया जगह इंटरचेंज हो जाती है, पोजीशन। Active का ऑब्जेक्ट passive voice में सब्जेक्ट की जगह ले लेता है और active का जो सब्जेक्ट होता है passive voice में वो ऑब्जेक्ट की जगह लेता है, लास्ट में आ जाता है। ठीक, ये तो आपको समझ आया। और सब में यही करना है, देखो सारे में आप देखोगे ऑब्जेक्ट पहले सब्जेक्ट बाद में, ऑब्जेक्ट पहले सब्जेक्ट बाद में। ठीक, अब उसके बाद आपको हेल्पिंग वर्ब लगानी है। अगर हम सिंपल प्रेजेंट की बात करें, वो हेल्पिंग वर्ब हमारी है इज़ और एम आर, जो भी होगा उस हिसाब से हम लगा लेंगे टेंस को देख करके। फिर उसके बाद आपको वर्ब की थर्ड फॉर्म लगानी है और फिर बाय लगाना है सब्जेक्ट से पहले, ये आपको ध्यान रखना है। ठीक, सेम चीज़ हमें सिंपल पास्ट में करनी है। सिंपल पास्ट में भी हमने पहले ऑब्जेक्ट लिखा, इंटरचेंज कर दी पोजीशन, फिर हमने वाज और वर लगाया हेल्पिंग वर्ब, फिर वर्ब की थर्ड फॉर्म लगाई है, फिर हमने बाय लगाया, फिर सब्जेक्ट लगाया। अब हम बात करते हैं सिंपल फ्यूचर की। सिंपल फ्यूचर में भी हमने वही करा है, पहले ऑब्जेक्ट लिखा, फिर शैल ये या फिर will depend करता है, फिर हमने बी लगाई, ये आपको ध्यान रखना है। शैल और विल के बाद passive voice अगर हम बनाएंगे फ्यूचर का तो बी लगेगा, फिर अगेन वही चीज़ वर्ब की थर्ड फॉर्म लगेगी और फिर बाय लगेगा और फिर लास्ट में हमारा आपका क्या लगेगा, सब्जेक्ट लगेगा। बस सिंपल है। बाकी आपको जब इसके एग्जाम्पल देखोगे आप तब आपको समझ आएगा। पहले तो आपको ये टेबल ध्यान रखनी है, इसका स्क्रीनशॉट ले लो। चलो जी, नेक्स्ट हमारी है टेबल नंबर टू। देखो अगर कहीं पर आई दिया गया है active voice में तो पैसिव में जाकर के वो मी में कन्वर्ट हो जाएगा, शी हर में कन्वर्ट हो जाएगा, ही का हिम हो जाएगा, यू का यू ही रहता है, ये आपको ध्यान रखना है। हु हुम में कन्वर्ट हो जाएगा, वी अस में कन्वर्ट हो जाएगा, दे दैम में कन्वर्ट हो जाएगा, इट का इट ही रहता है, ये आपको ध्यान रखना है। तो you change नहीं होता है और it change नहीं होता है passive voice में। बाकी किस तरीके से चेंज होते हैं वो मैंने इस टेबल में लिख दिया है। आगे अब एग्जाम्पल जब तक आप नहीं देखोगे तब आपको चीज़ें क्लियर नहीं होंगी। चलिए कुछ एग्जाम्पल्स देख लेते हैं। आई ईट फूड, मैं खाना खाता हूँ। आई ईट फूड, मैं खाना खाता हूँ। ठीक, अब इसमें बेसिकली क्या है, आई सब्जेक्ट है, ईट वर्ब है और फूड क्या है, ऑब्जेक्ट है। तो हमको इसका passive voice बनाना है। तो मैंने बोला सिंपल प्रेजेंट का टेंस है ये, तो हम क्या करेंगे, ऑब्जेक्ट को सबसे पहले लिख देंगे, ऑब्जेक्ट फूड, फिर हमने हेल्पिंग लगा वर्ब लगानी है, फूड is written. अब सिंगल है फूड तो इसके साथ इजी आएगा, ऑब्वियस सी बात है। फूड is, फिर वर्ब की थर्ड फॉर्म जैसे हमने बताई ईटन, फिर आपको बाय लगाना है बाय, और फिर आई को हमने कन्वर्ट कर देना है मी में, जैसे कि मैंने ऊपर आपको टेबल में बताया है कि आई किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, मी में। तो सब्जेक्ट की जगह आप यहाँ लग दो, देखो पोजीशन सब्जेक्ट और वर्ब ऑब्जेक्ट ने अपनी पोजीशन को इंटरचेंज कर लिया, ये आपको दिख गया। सब्जेक्ट कैसे चेंज होते हैं वो उस टेबल से आप देख लेना। बाकी थर्ड फॉर्म लगाई है हमने, आ, जो वर्ब है वर्ब की थर्ड फॉर्म और बाय। कितना ईजी है। आई ईट फूड, मैं फूड खाना खाता हूँ। Food is eaten by me, खाना मेरे द्वारा खाया जाता है। तो इसमें देखो आपने खाने पर ज़्यादा फोकस करा है, इसमें जो हमारा सब्जेक्ट है वो रिसिपिएंट है, उस पर इतना फोकस नहीं है। तो अगर आप हिंदी में बना के देखो, पहले मैं खाना खाता हूँ, ये active voice है, खाना मेरे द्वारा खाया जाता है, ये passive voice है। अब नेक्स्ट एग्जाम्पल है, अगर हम सिंपल पास्ट का एग्जाम्पल ले लेते हैं, India won the match, India ने मैच जीता, ये पास्ट टेंस हो गया, ठीक। अब मैंने वही बताया, इंडिया वन द मैच, ये पास्ट टेंस है, इंडिया ने मैच जीता। passive voice बनाओ उसका, इंडिया के द्वारा मैच जीता गया, ठीक, the match was won by India. तो अब वही किया हमने, पोजीशन इंटरचेंज कर लो, मैच को स्टार्टिंग में ले आओ द मैच, इंडिया को सबसे लास्ट में ले जाओ इंडिया, ठीक। अब हेल्पिंग वर्ब लगा दो बीच में, वॉज आएगी क्योंकि हमने पास्ट की बात करी तो वाज या वर आएगा, तो मैच के साथ में ऑब्वियसली बात है वाज ही लिखोगे आप, वर तो नहीं लिखोगे क्योंकि ये प्लूरल तो है नहीं। तो the match was won, third form होती है बाय इंडिया। कितना सिंपल है, सेम बिल्कुल रूल के रूल के साथ जाओगे तो बिल्कुल कोई कन्फ्यूजन नहीं होगा। नेक्स्ट एग्जाम्पल है हमारा, she will sing a song, वह गाना गाएगी, she will sing a song. तो फिर वही है, ये सब्जेक्ट हो गया आपका, सी सब्जेक्ट हो गया, और ये हमारा आपका ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट पहले कर दो, सब्जेक्ट बाद में, ए सॉन्ग, ठीक। फिर विल बी, मैंने बोला बी लगाओगे आप शेल और बी के साथ, मैंने आगे उसमें मेंशन भी करा था, will be third form sung, फिर उसके बाद बाय बाय, और शी चेंज हो जाएगा हर में, ये मैंने ऊपर आपको टेबल में बताया है, her. She will sing a song, वह गाना गाएगी, ठीक, उसके द्वारा गाना गाया जाएगा, ये होगा इसका passive voice, a song will be sung by her, ठीक। तो कितना इजी तरीके से मैंने आपको बताया है active voice और passive voice. ये बिल्कुल सिंपल हमारे जो primary active voice passive voice है वो है simple present, simple past, simple future. इसके आगे भी काफ़ी सारे active voice passive voice के तरीके होते हैं बनाने के, वो भी मैं नेक्स्ट वीडियो में लेके आऊँगी। लेकिन फिलहाल आप ये वीडियो देखिए और कमेंट सेक्शन में प्लीज़ मुझे ज़रूर बताना कि आपको ये वीडियो कैसी लगी, बिकॉज हमारे लिए वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, बहुत मोटिवेशन की तरह से काम करता है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है वो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और प्लीज़ प्लीज़ शेयर करना ना भूलें, और चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब करें। जल्दी मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।